रामगण के थाना चौक इस्थित कोहीनू ज्वेलर्स में चाट डेकेतों ने बड़ी घटना को एंजाम दिया। दुकान में रखे स्टाफ को गन पॉइंट में लेकर जियो रात ले उड़े। घटना के बाद दुकान में स्टाफ मौजूद था। चार लोग आये थे और गन पॉइंट पे रखकर लगभग सारा सामान ज्वेलरी का ले लिया। घटना के बाद रामगण थाना पुलिस घटनास्थल पर पहुँची और जान शुरू कर दी है। इस बाद रामगण चेंबर ओफ कॉवर्स के सदे से आनंद अगरवाल ने बताया कि रामगण के पुरशासन बवस्ता एकदम चौपट हो गई है बीच बजार में अपराधी इतनी बड़ी घटना को एंजाम दे कर चले जा रहा है। जबकि घटना स्थर से रामगण ठाने की दूरी महज 100 मीटर है और खास बात यह है कि राज के मुखमंत्री हेवन सोरेन रामगण जिले के नेमरा आये हुए हैं और उसी बीच जब सुरक्षा कर्मी पुलिस का फूकस उनकी आत्रा पर है नेमरा की आत्रा पर उस बीच डख अपरादी ने बड़ी घटना को अंजाम दिया है चार नगाप पोस्ट जो अपरादी है वो आए दुकान में उस वक्त स्टाप मौजूद था दुकान के मालिक उस वक्त नहीं थे वो अंदर घुसे हलमेट पहन कर और वहां पर घुसने के बाद स्टाप को गन पॉइंट रखकर लगभग में स्टो आप कराके सारा समान जो है जो है वो लुट लिये हैं और घटना स्टर पर अभी रामगर थाना पौलिस पहुंची है और घटने की जो CCTV है वो जाश कर रही है अब देखना यह होगा कि कितना का समान गया है यह वी जाश चल रही है लगबग तमा वाला इलाका है यहां पर जो की महज लगभग कहें तो 200 मिटर के दूरी में यहां पर से रामगड थाना है और खास बात यह देए कि आज रामगड में मुख्मंत्री हेमन सुरन भी अपने चेचरी भेहन के साधी में आज नेमर आये हुए हैं तो रामगड चैमर अब कॉमर्स नहीं हुआ है जिसना ख्लुसा भीतकि नहीं उनने जो गठना रहे हैं धुश्डर लगता है समाधी लेली अजबूती ही हमारी पहचार जारखन बिहार की तमाम तासातरीन खबरों के लिए देखे न्यूजबाइस कोड़ अब जियो टीवी पर भी उपलब्द इसके लवा तमाम बड़ी सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर भी उपलब्द है बिहार भी सिटी केबल पर चैनल नमपर 232 पर देखे लेटिस्ट खबरे और डाउनलोड कने प्ले स्टोर से नियूजबाइस कोप एप